दोस्तों नमस्कार। ठाकरे सरकार में गृह मंत्री रहे Anil Deshmukh को कोर्ट से बहुत ही बड़ा झटका लगा है। भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार maharashtra के पूर्व गृह मंत्री Anil Deshmukh को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में दोस्तों जो है भेज दिया गया है, यानी कि 14 दिन के लिए वो फिर से जेल में रहेंगे। जेल वारंट जारी होने के दौरान उन्होंने कोर्ट से गुहार लगाई थी कि उन्हें जेल में घर का खाना जो है मंगवाने की इजाज़त दी जाए, लेकिन इस पर जज ने कहा कि पहले जेल का खाना खाकर के तो देखो, यदि नहीं खा सकोगे तो फिर हम विचार करेंगे। कोर्ट ने ncp के नेता देशमुख को उनकी सेहत की स्थिति को देखते हुए जेल में बेड की इजाज़त दे दी है। देशमुख को 1 नवंबर को मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में दोस्तों एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की स्पेशल टीम ने गिरफ्तार किया था। ईडी ने उनसे mumbai में उनके कार्यालय में 12 घंटे तक पूछताछ करने के बाद में गिरफ्तारी की थी। केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा अप्रैल में उनके खिलाफ में भ्रष्टाचार का मामला दर्ज करने के बाद में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने Anil Deshmukh के खिलाफ में जांच शुरू की थी। मनी लॉन्ड्रिंग का मामला mumbai पुलिस के पूर्व प्रमुख parambir singh पर 100 करोड़ रुपए की रिश्वत के आरोप से जुड़ा हुआ है। वहीं जबरन वसूली के मामले में दोस्तों बर्खास्त mumbai पुलिस अधिकारी sachin vaze को सोमवार को 14 दिनों के लिए जेल में जो है भेज दिया गया है, यानी कि जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है। वाजे इससे पहले mumbai पुलिस क्रेडिट शाखा की पुलिस हिरासत में थे। 23 जुलाई को mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh, sachin vaze और अन्य के खिलाफ में गोरेगांव पुलिस स्टेशन में जबरन वसूली का मामला दर्ज किया गया था। इस मामले की जांच mumbai पुलिस की अपराध शाखा को जो है सौंप दी गई है। तो दोस्तों Anil Deshmukh के मामले में जो बड़ा डेवलपमेंट है वो यही निकल करके सामने आ रहा है कि जब उन्हें जो है कोर्ट के फैसले के तहत 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया तो वहां पर उन्होंने गुहार लगाई कि वो जेल की रोटी नहीं खा सकेंगे, लिहाजा उन्हें घर का खाना मंगवाने की इजाज़त दी जाए, वो घर का खाना खाना चाहते हैं। इस पर दोस्तों बड़ा झटका देते हुए Anil Deshmukh को जज साहिब ने कहा कि पहले ज़रा जेल की रोटी खाकर तो देखिए, अगर आपको टेस्ट अच्छा नहीं लगता, अगर आपके जो है गले से नीचे नहीं उतरती, उसके बाद में हम लोग विचार करेंगे कि आपको जेल की रोटी ही दी जानी चाहिए या फिर घर से खाना मंगवाना चाहिए। तो फिलहाल दोस्तों Anil Deshmukh के लिए एक और बड़ा झटका, हाईकोर्ट ने उनकी जमानत याचिका को खारिज करते हुए उन्हें 14 दिनों की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया है। और दरअसल पता लगाने की ये कोशिशें की जा रही हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से कि जो वसूली का रैकेट चल रहा था, जो maharashtra में जबरन जो है हफ्ता उगाही चल रही थी, उसका मास्टरमाइंड कौन है। और मुझे पूरी उम्मीद है और यकीन है अपनी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों पर कि एक ना एक दिन जो भी इस जो है इस गिरोह के दरअसल मास्टरमाइंड है, जो भी वसूली रैकेट के मास्टरमाइंड है, वो ईडी की गिरफ्त में बहुत ही जल्द होंगे।
बहरहाल जो दोस्तों जेल की रोटी खाने पर मजबूर कर दिया गया है maharashtra के पूर्व गृह मंत्री Anil Deshmukh को कोर्ट के जरिए और हालातों ने, इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।